रम रम वै न बहुत जी सुषराढ़ बाई जैसे कल फीमेल को फीमेल के बच्चो को जो डिलीफी हुई थी 25 तारिक को उनको आईरेन या इंजेक्शिन दिया गया था आध वा आज इन बच्चो को फोट्था दिन है चार दिन होगे तो आज उनको बी कॉम्प्लेक्स का जो इंजेक्शन आता है वो दिया जाएगा उसमें कई वराइटी आती हैं मैं तो जैसे यह में कवेयट आता हूं ये यूज करता हूँ कई लोग मल्टि विटामिन और काफी तरह हैं इंजेक्शन उसमे आता है और काफी आते हैं जिसको जो सूट करता है वह यूज करता है देखो भाई कल कितरे हैं सेम प्रोसेजर है कोई अलग प्रोसेजर नहीं है कल हम लोगों जैसे उनको राइट साइड में लगाया था कुल्ले पे आज लेट साइड में लगाएंगे साइड चेंज कर देंगे ताकि एक जगे बार बार इंजेक्शन ना लगे नेक्स जो इंजेक्शन होगा दस दिन बाद जो लगेगा वो गरदन में लगेगा अभी क्या होता है कि बच्चे के मास और कहीं होता नहीं इतना ज्यादा कि सुई वहाँ पे लगाई जाए सिर्फ यह होता है तो इसलिए यहां पर लगाया जाता है इंजेक्शन अग्ये 10 दिन बाद बच्चा ग्रोथ कर जाता है उसके गरदन पर इतना मास आजता है कि उसके गरदन में लगाये जाए फिर इंजेक्शन जैसे यह बच्चे उंकल वाली आज भी मैंने पहले ही अलग कर लि श्खेंटर करणा भी मैंने प्राइब हाँट कर लिद में लगाये कि वर इंजेक्शन को इंजेक्ष वहाँचसन तो इंजेगे हाँचस प्राद कर दो यहाँआ़ कर दो अशुद्द। कर दोड़ने अए कर दो तो जपेवाराब यह कि अए चुफज़ खुफॉक्षटी कि अए दे टाएग कि अएचवर, इवचछर में तो फुदुखब दुपकि अए टुपशों कि अएचश नही कि अए टो वज़ी जए कि अएगार बहुब दुब ख़कि अएगार। कि यह देखो बाई सब फटाफट काम खतम हो गया ज्यादा देर नहीं लगी इसमें अभी देखो यह मादा भी फीड के पास से लीगी है जब तक बच्चे अलग थे यह भी फीड नहीं खारी थी अभी यह भी फीड हानी शरू होगी है और बच्चे जैसे आप देखो कैसे चल रहे हैं तो अगर आप एक ही जगह बार-बार इंजेक्शन लगाओगे तो बच्चा डिप्रेशन में स्टैज का शिकार होता है फिर उ अग्ये भी नहीं गए वाई सब बिल्कुल भी यह कुछ देर रेस्ट करेंगे फिर अपने आराम से गुमेंगे फिर रहेंगे जैसे वह बच्चा गुम रहा है